Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज के वीडियो में हम लोग IPM Indore के नोटिफिकेशन और कुछ खास बातों की बात करेंगे जो आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। और हाँ, एक चीज़ दिमाग में अच्छे से बिठा लेना, वीडियो चालू करने के पहले ही सही बोल देता हूँ कि अगर आप में से आप सभी को ऐसा कुछ लगता है कि क्वांट सिर्फ ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सिर्फ कट ऑफ निकालने से आपका काम हो जाएगा, तो बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हो, है ना। तो इस बात से बिल्कुल भी वो मत करना कि सिर्फ कट ऑफ निकालने से आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। ऑल ओवर इंडिया से 150 सीट्स हैं, तो आपको चाहे क्वांट हो चाहे वर्बल हो, आपको अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। कट ऑफ तो निकालना ही है, है ना, प्लस आपको अच्छे मार्क्स भी लाने पड़ेंगे। नहीं तो अभी अभी मैं आपको बताऊंगा कि रिटन एग्जाम का कितना परसेंट वेटेज है, है ना, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ऐसा कोई भी वीडियो या चैनल फॉलो मत करना जिसमें यह कहा जाए कि सिर्फ कट ऑफ निकाल लो, बाकी दूसरे सेक्शन में ले आना। ऐसा नहीं होता। सिर्फ 150 सीट्स हैं, 150 टॉपर्स तो आराम से मिल जाएंगे आई एम इंदौर को। तो हो सकता है मेरी बातें थोड़ी सी कड़वी लगें, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, आपको अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाना पड़ेगा कि आपके क्वांट प्लस वर्बल दोनों में अच्छे नंबर आए, कट ऑफ तो निकले ही निकले, ठीक है। तो ये चीज़ दिमाग में बैठा लेना कि आपको अच्छा स्कोर लाना है, ठीक है। बाकी पता नहीं ऐसा वीडियो कोई क्यों बना देता है जिसमें वो सिर्फ ये बोलते हैं कि कट ऑफ निकाल लो। मुझे ऐसी चीज़ आज तक समझ में नहीं आई। अगर 150 में आना है ना आपको, और मान के चलो 24 टू 25,000 बच्चे फॉर्म भरेंगे और अपेयर होंगे अप्रॉक्सीमेटली 20,000, है ना, मिनिमम बोल रहा हूँ, 19-20,000 तो अपेयर होंगे ही होंगे। और अगर इसमें आप 150 में आना चाहते हो टॉप में, तो आप खुद समझ जाओ आपको कितना तेज होना पड़ेगा, ठीक है। चलो अब काम की बातें कर लेते हैं। क्राइटेरिया जल्दी जल्दी आपने वैसे पढ़ ही लिया होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ, फिर कुछ इंपॉर्टेंट बातें इस वीडियो के एंड में कर लेंगे, ठीक। और हाँ, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को पहली बार ही देख रहे हो तो हमारे चैनल की आप प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे आपको आईपीएम के टफ से टफ क्वेश्चन के बहुत ईजी सॉल्यूशन मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट में आपको हमारे यहाँ CAT, XAT, IFT, CMAT, even IPM के भी प्रीवियस ईयर सॉल्यूशंस मिल जाएंगे क्वांट के, ठीक है। तो देख लेना उसको। और हाँ, अगर अभी तक आईपीएम हमारा कोर्स परचेस नहीं किया है तो हमारी वेबसाइट cat I P mat dot com slash I P M two zero two two, इस पे जाके कोर्स परचेस कर लेना, ठीक है। और कई बच्चे जो क्वेश्चन पूछ रहे थे कि कोर्स की वैलिडिटी वेबसाइट पे 30 जून तक ही है, तो क्या 30 जून के बाद हम कोर्स एक्सेस नहीं कर पाएंगे, तो उनका मैं बता देता हूँ कि अगर आईपीएम की डेट एक्सटेंड होती है 22 की, है ना, तो चाहे आईपीएम इंदौर हो, इंदौर, रोहतक, आईपीएम रोहतक और JIPMAT, ये तीन एग्ज़ाम जब तक नहीं हो जाएंगे इस साल, है ना, 2022 के, तब तक आप हमारा कोर्स एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो अगर एग्जाम की डेट एक्सटेंड होती है, like IPM Indore second of July को है, तो हमारा कोर्स आप सेकेंड ऑफ जुलाई तक एक्सेस कर सकते हो। इनकेस आईपीएम रोहतक या JIPMAT सेकेंड जुलाई के बाद होता है, है ना, तो हमारे कोर्स की वैलिडिटी तब तक एक्सटेंड हो जाएगी। मेन हम लोग इन्हीं तीन एग्जाम पे कंसंट्रेट करते हैं। चीज़ समझ में आ गई? तो इन तीन एग्जाम में से अगर कोई भी एक भी बच गया है ना, तो जब तक वो एग्जाम नहीं हो जाएगा इस साल का, तब तक कोर्स की वैलिडिटी रहेगी, ठीक है। चलो एज, ये सब मैंने पहले ही बता दिए थे, है ना। तो एज अगर आप फर्स्ट ऑफ अगस्त 2002 को हुए हो या उसके बाद हुए तो आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। क्वालिफाइंग एग्जाम आपका ट्वेल्थ या एसएससी इक्विवेलेंट एग्जाम जो भी है, या आप 2020 में अपीयर हुए हो या 2021 में, या इस साल आप अपेयर होने वाले हो, ठीक है। जिस सन में आ गई। पासिंग ईयर इन द 2019 और बिफोर फॉर स्टैंडर्ड टेन टू सिक्सटी टेंथ में चाहिए, ठीक है। Should have passed in tenth, ठीक है। फर्स्ट स्टैंडर्ड ट्वेल्थ पास चलो, ठीक है। ये सब पॉइंट पढ़ लेना। इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, इन्होंने टॉप फाइव का नहीं दिया है, ओवरऑल आपकी जो मार्कशीट में जितने भी सब्जेक्ट हैं उनका इनको परसेंटेज चाहिए, है ना। ये नोट वन नोट टू सब अच्छे से पढ़ लेना, इनमें कोई भी गलती मत करना, ठीक है। एप्लीकेशन ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल से चालू होगी, है ना। कब तक चलेगी? ट्वेंटी फर्स्ट मई तक। डेट बस ध्यान रखना, एग्जाम फीस ये लिखी हुई है। मेन चीज़ पे अभी हम आ जाते हैं, ये है। और अगर आप में से कई लोग मुझे फॉलो करते हो तो ये चीज़ मैंने बहुत पहले और काफ़ी सारे बच्चों जिनसे मेरी बात भी होती है उनको मैंने पहले ही कह दिया था कि इस बार जो आईपीएम होगा वो उसी फॉर्म में होगा जैसा कोविड के पहले होता था, है ना। कई बच्चे मेरी बात नहीं मान रहे थे, लेकिन देखो नोटिफिकेशन में वो चीज़ आ गई, ठीक है। तो मैंने कहा था इस बार टू आवर्स का ही होगा और हंड्रेड क्वेश्चन वाला ही होगा। तो देखो एमसीक्यू जो होंगे वो फोर्टी आने के चांस है, 99.99% में श्योर हूँ कि क्वांट में एमसीक्यू आएंगे फोर्टी, शॉर्ट आंसर आएंगे ट्वेंटी, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो क्वांट के हो गए ये आपके हो जाएंगे सिक्सटी, ठीक है। और वर्बल एबिलिटी के रहेंगे फोर्टी क्वेश्चंस, तो ओवरऑल आपके क्वेश्चन हो जाएंगे हंड्रेड। 99.99% में श्योर हूँ कि इतने ही क्वेश्चंस आएंगे। और ये चीज़ मैंने इनके नोटिफिकेशन के काफ़ी पहले, इवन मैंने पाँच छः महीने पहले ही बता दिया था कि इस बार जो आईपीएम होगा टू आवर्स का ही होगा और पहले जैसे पैटर्न का होता था, अ, कोविड के वैसे ही होगा। इस बार वापस से उन्होंने वही कर दिया, ठीक है। हर सेक्शन के लिए आपको फोर्टी मिनट्स मिलेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना, आप सेक्शन स्विच नहीं कर सकते, एक प्री डिटरमाइंड जो ऑर्डर रहेगा उसी ऑर्डर में आप एग्जाम दे सकते हो। ये नीचे एक फिफ्थ पॉइंट पढ़ लेना, वही लिखा हुआ है, ठीक है।
अब मेन चीज़ देखना, वेटेज की अगर बात करेंगे तो वेटेज क्वांट और वर्बल को 50-50% मिला हुआ है, इन्हें क्वांट को भी 50% है और वर्बल को भी 50% वेटेज मिला हुआ है, ठीक है। इसके बाद ये लोग निकालेंगे एटीएस। एटीएस मतलब एप्टीट्यूड टेस्ट स्कोर, ठीक, चीज समझ में आ गई। अब ध्यान रखना, मैंने बहुत सारे वीडियो ऐसे देखे हैं जिसमें लोग बोलते हैं क्वांट का सिर्फ कट ऑफ निकाल लो। मेरी बात आप मानो, चाहे क्वांट हो चाहे वर्बल, कट ऑफ पे ध्यान मत देना, हमेशा अच्छी रैंक पे ध्यान देना, क्योंकि बैक ऑफ द माइंड ये आप बिठा लो या रोज अपने आप से बोला करो कि मुझे टॉप 150 में आना है। टॉप 150 में आओगे तभी आई एम इंदौर में जाओगे, ठीक है। चलो अब देखो ओवरऑल जो वेटेज रहेगा एटीएस, अभी जो मैंने समझाया था एटीएस, इसका 65% वेटेज है और पर्सनल इंटरव्यू होगा उसको 35% वेटेज है, ठीक है। तो समझ गए होगे कि ज़्यादा वेटेज किसको है और बार-बार मैं क्यों बोल रहा हूँ रिटर्न में ज़्यादा अच्छा लाना है, रिटर्न में ज़्यादा अच्छा लाना है। तो ये थी कुछ काम की चीज़ें। बाकी नंबर ऑफ सीट्स 150 है जैसा मैंने कहा, और बाकी ये आप पॉइंट्स पढ़ लेना, ठीक है। इनकी वेबसाइट पे भी आप पूरा देख सकते हो। बाकी मैंने स्क्रॉल कर करके पूरे पेज आपको दिखाई दिए, स्क्रीनशॉट लेना हो वो ले लेना। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको मेरा काफ़ी अच्छे से पसंद आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching this video.